रोज़ाना ताज़ा खबरें सुनने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Talk News को और दबाएँ इस घंटे को ताकि आपको मिले रोज़ाना नए नए अपडेट्स।
IPL 2018 कोलन पहली जीत के दीदार के लिए घरेलू मैदान पर किंग्स इलेवन से भिड़ेगी आरसीबी। इंडियन प्रीमियर लीग 2018 में हार के साथ टूर्नामेंट में शुरुआत करने वाली रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर टीम आज किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ दूसरा मुकाबला खेलने उतरेगी। नई दिल्ली बेंगलुरु इंडियन प्रीमियर लीग 2018 में हार के साथ टूर्नामेंट में शुरुआत करने वाली रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर टीम आज किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ दूसरा मुकाबला खेलने उतरेगी। आरसीबी को सीजन 11 के पहले मैच में ही कोलकाता नाइट राइडर्स के हाथों चार विकेट से हार का सामना करना पड़ा था। वहीं नए सीजन में नए कप्तान के साथ किंग्स इलेवन पंजाब की टीम ने टूर्नामेंट में शानदार आगाज किया है। दिल्ली के खिलाफ एक एकतरफा मुकाबले में पंजाब की टीम ने छह विकेट से धमाकेदार जीत दर्ज की थी। आरसीबी को पंजाब के खिलाफ ब्रेंडन मैकलम और एबी डिविलियर्स से विस्फोटक शुरुआत की उम्मीद होगी। मैकलम ने अपने पिछले मैच में टी डट में 9000 रन पूरे किए हैं, इससे अगले मुकाबले के लिए उनका मनोबल बढ़ेगा। वहीं कप्तान विराट कोहली टीम के मिडिल ऑर्डर को मजबूती प्रदान करेंगे। आरसीबी को इन दो बल्लेबाजों के अलावा क्विंटन डिकॉक, सरफराज खान और क्रिस वोक्स से भी अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद होगी, जो कोलकाता के खिलाफ असफल रहे थे। गेंदबाजों में उमेश यादव और, और क्रिस वोक्स के अलावा अपने दो स्टार स्पिनर युजवेंद्र चहल और वाशिंगटन सुंदर से इस मुकाबले में अपने रंग में लौटने की उम्मीद होगी। दोनों गेंदबाजों ने कोलकाता के खिलाफ 77 रन खर्च किए थे। वहीं दूसरी तरफ अपने पहले मैच में दिल्ली डेयरडेविल्स को छह विकेट से हरा चुकी पंजाब की टीम को लोकेश राहुल से एक बार फिर बेहतरीन प्रदर्शन की आस होगी। राहुल ने दिल्ली के खिलाफ 14 गेंदों में अर्धशतक जड़ा था, जो आईपीएल इतिहास का अब तक का सबसे तेज अर्धशतक है। पंजाब चाहेगी कि इस मैच में वे क्रिस गेल और आरोन फिंच को मौका दे, जो पिछले मैच में नहीं खेले थे। आईपीएल में अपना डेब्यू कर रहे 17 साल के मुजीबुर रहमान ने पिछले मैच में पंजाब के लिए दो विकेट लिया था और टीम को उनसे एक बार फिर ऐसे ही प्रदर्शन की उम्मीद होगी।